आज हम बनाएँगे हम सब की मन पसंदीदा बहुत ही टेस्टी तीखी मूंगफली की ड्राई चटनी और ये दानेदार चटनी हम बनाएँगे एकदम नए तरीके से। तो अब चलिए झटपटी से बनाना शुरू करते हैं। मूंगफली की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में लेंगे हम नमक। अंदाज़न 2 कप मैंने ये नमक लिया है। जो खाने वाला नमक होता है ना, वही यहाँ पे यूज़ करना है। अब हम इसे मीडियम आंच पे हल्का गर्म करेंगे। तो 2 से 3 मिनट तक इसे चलाते हुए गर्म करें। चम्मच से हिलाने से जो नमक होगा वो इवनली गर्म हो जाएगा। 2 मिनट में ही ये जो नमक है ये हमारा गर्म हो चुका है। अब हाथ से इस तरह से चेक करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम फली ली है। अगर कप से मेजरमेंट करें तो 1.5 कप से हल्की ज़्यादा है। अब हम इसे धीमे से मीडियम आंच पे भूनते जाना है। नमक तो हमारा ऑलरेडी गर्म है, इसलिए धीमी आंच पे ही रखें। इस तरह से जो फली होगी वो जिस तरह से हम भट्टी में भुनी हुई खाते हैं ना, ये बिल्कुल वैसे ही लगेगी। तो इसी तरह से अब इसे 5 से 6 मिनट तक चलाते जाएंगे। अब जो ये फली है भुनी है कि नहीं कैसे पता करें, तो हाथ से रब करते हुए इसे देखें कि ये अच्छी भुनी है कि नहीं। तो एक इस तरह से उठा के लें और छिलका निकालें। ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो यहाँ पे केयरफुली करना है। और अंदर से अगर हल्की गुलाबी हो चुकी हो तो ये एकदम परफेक्ट भुनी हुई है। आप चाहे तो खा के भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली जिस तरह से भून के हम काले धब्बे आते हैं ना, वैसे इस पे नहीं आते। ये अंदर तक अच्छी भुनी जाती है नमक में। तो अब छमने की मदद से मैं इसे अलग कर लेती हूँ नमक से। और ये नमक हम रीयूज़ भी कर सकते हैं, बस हल्का सा फूंक मार दे तो ये जो बचे हुए छिलके हैं ये निकल जाते हैं। और जो अभी ये फली है ये बहुत ज़्यादा गर्म है, तो अब हम इसे ठंडा होने देंगे 5 से 10 मिनट के लिए। ये अंदर तक बहुत ही अच्छे से भून चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो 10 मिनट बाद अब ये हल्की ठंडी हो चुकी है। अब हल्का हल्का हाथ से इसे रब करेंगे और इसके दरदरे छिलके निकाल लेना है। हम यहाँ पे पूरे छिलके नहीं निकालेंगे, बस इसका नमक निकल जाए इतना ही करना है। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में हम ये फली डाल देंगे। 10 से 15 कलियाँ यहाँ पे लहसुन के लिए हैं मैंने। लाल मिर्च पाउडर 3 चम्मच। ये जो मिर्च है ये लाल मिर्च हल्की तीखी है, इसलिए मैंने यहाँ पे 3 चम्मच यूज़ की है। जीरा डाल देंगे 1 चम्मच और नमक यहाँ पे हम थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी फली को नमक लगा हुआ है। 1 टेबलस्पून तेल डाल देंगे और इसका ढक्कन लगा के इसे अच्छा शेक करना है, यानी जो हमने मसाले डाले हैं ये मिर्ची या नमक, वो सब इसको अच्छे से लगना चाहिए। इससे जो चटनी है वो इवनली इसमें पीसी जाएगी और उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आप यहाँ पे तेल का इस्तेमाल न कर सके तो ये घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब पल्स मोड पे हमें इसे चलाते हुए मिक्सर ग्राइंड करना है। इससे जो चटनी होगी वो एकदम दानेदार बनेगी, दरदरी बनेगी। तो इस मिक्सर ग्राइंडर में इसे बार-बार हिलाना पड़ रहा था, तो बाद में मैंने नॉर्मल जो स्टील का होता है ना मिक्सर ग्राइंडर, उसी में मैंने इसे पल्स मोड पे किया है।
और ये हमारी बहुत ही दानेदार और टेस्टी मूंगफली की चटनी बनके रेडी हो चुकी है। ये जो चटनी है एक महीने तक स्टोर करके हम इसे खा सकते हैं। तो मीठा खा के अगर आप बहुत ही बोर हो चुके हैं तो इस चटनी को घर में बना के ज़रूर रखें, क्योंकि ये मुंह में एकदम स्वाद बढ़िया आ जाता है इसका खाने के बाद। तो आप भी इस चटनी को बना के ज़रूर देखें।